साथियों, सो साल बाद आई, इतनी भीशन महामारी, कदम कदम पर दुनिया की परिच्छा ले रही है। हमारे सामने एक अद्रुष्य दुश्मन है, और ये दुश्मन बहुरुपिया भी है। और इस दुश्मन के कारण, इस कॉरोना वाइरस के कारण, हम अपने बहुत से करीबियों को खो चुके हैं। बीते कुछ समय से जो कश्ट देश वासियों ने सहा हैं, अनेकों लोग जिस दर्थ से गुजरे हैं, तकलीप से गुजरे हैं, वो मैं भी उतना ही मैसूस कर रहा हूं। देश का प्रधान सेवक होने के नाते, आपकी हर भावना का मैं सहभागी हूं। कोरोना की सेकंड वेव से, मुकाबले में, संसाधनों से जुड़े जो भी गतिरोत थे, वो तेजी से दूर किये जा रहा हैं। युद्ध स्तर पर काम करने का प्रयांस हो रहा है। आपने देखा होगा, सरकार के सभी विभाग, सारे संसाधन, हमारे देश के सुरक्षाबल, हमारे साइन्टिस्ट, हर कोई दिन रात कोवीड की चनवती का मुकाबला करने में एक जूट है। देश के अलग-अलग हिस्सों में तेजी के साथ कोवीड अस्पताल बन रहे हैं। नई टेक्नलोजी से ऑक्सिजन प्लांट लगाये जा रहे हैं। हमारी तीनों सेनाएं बायू सेना, नेवी, आर्मी, सभी पूरी शक्ति से एक काम में जुटे हैं। आक्सिजन रेल इसने कोरोना के खिलाब इस लड़ाई को बहुत बड़ी ताकत दी है। देश के दूर सुदूर हिस्सों में ये स्पेशल ट्रेंज, ये आक्सिजन रेल आक्सिजन पहुंचाने में जुटी हैं। आक्सिजन टैंकर्स, ले जाने वाले ट्रक ड्राइवर्स बिना रुके काम कर रहे हैं। देश के डॉक्टर्स हो, नर्सिंग स्टाफ हो, सभाई कर्मचारी हो, एम्मूलन्स के ड्राइवर्स हो, लेब में काम करने वाले सज्जन हो, सेंपल कलेक्ट करने वाले लोग हो। एक-एक जीवन को बचाने के लिए 2400 घंटे जुटे हुए है। आज देश में जरूरी दवाईयों की आपूर्ती बढ़ाने पर युद्दस तर पर काम किया जा रहा है। सरकार और देश के फार्मा सेक्टर ने पिछले कुछ दिनों में जरूरी दवाईयों का उत्पादन कई गुना बढ़ाया है। बाहर से भी दवाईयों मंगबाई जा रही है। इस संकट के समय में दवाईयों और जरूरी बस्तों की जमाखोरी और काला बजारी में भी कुछ लोग अपने निहिर्थ स्वार्त के कारण लगे हुए है। मैं राज्य सरकारों से आगर करूँगा कि ऐसे लोगों पर कठोर से कठोर कारवाई की जाएं। यह मानवता के खिलाब का क्रत्य है। भारत हिम्मत हारने वाला देश नहीं है। न भारत हिम्मत हारेगा और न कोई भारतवासी हिम्मत हारेंगे। हम लड़ेंगे और जीतेंगे